नमस्कार मित्रों, जैसा कि सीबीएसई द्वारा जो निर्देश जारी किए गए हैं Class 10th के रिज़ल्ट के रिगार्डिंग, तो बहुत से हमारे शिक्षक साथियों से जो बातचीत हुई है, चर्चा हुई है और कुछ निष्कर्ष निकले हैं जो रिज़ल्ट कैसे प्रिपेयर किया जाए। तो सभी शिक्षक साथियों को सुझाव दे सकता है, बाकी सब लोग फ्री है, कमेटी को सारे अधिकार दिए सीबीएसई ने, लेकिन हम लोग क्या क्या कर सकते हैं ये कुछ आइडिया हम लोगों ने आपस में डिस्कस किया और उससे हम लोग सहमत हुए हैं, तो वही आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है आपके कुछ काम आए। तो जैसा कि यहाँ पर सीबीएसई द्वारा सभी स्कूलों को बेंच मार्क दिए गए, यानी एवरेज, जैसा कि सीबीएसई का कहना है कि इस एवरेज से ज़्यादा आपके मार्क्स नहीं होना चाहिए। तो जैसे एक एग्जाम्पल के लिए हमारे स्कूल में जो कहा है सीबीएसई ने कि आपके जो थ्योरी के मार्क्स है, जो आउट ऑफ 80 की बात चल रही है, तो हमको अलग-अलग रेफरेंस ईयर दिए 2018, 19 और 20। तो मैथमेटिक्स में जिन लोगों को थोड़ा समस्या, मैथमेटिक्स में तो चूँकि 2020 में ही बेसिक का जो एग्ज़ाम हुआ था उसको ही बेस ईयर मानना है और आपका एवरेज मार्क्स ये रखना है, 49.64 दिया तो इसके आसपास ही रखना है, इससे आप थोड़ा कम हो सकता है या 49 है तो 50 हो सकता है, है ना, प्लस टू या माइनस टू कर सकते हैं जैसे। और स्टैंडर्ड वाले जो बच्चे हैं उनको 54.45 दिया है तो आप 54 रख सकते हो या 56 जा सकता है आपका, यानी दो प्लस या माइनस हो सकता है। अदर सब्जेक्ट में भी सेम यही सिचुएशन है, जो बेंच मतलब जो एवरेज मार्क्स दिया है उसके अनुसार आपको रखना है। अब रही बात आपको मार्क्स कैसे देना है बच्चों के साथ क्या, तो देखो सीबीएसई ने आपको कहा होगा कि आपका रेफरेंस ईयर क्या रहेगा, तो हमें जैसा दिया है टू 2019 को रेफरेंस ईयर मानना है, जिसमें क्लास एवरेज पूरी क्लास का 58.56 रखना है। ये क्लास का एवरेज है, है ना, total marks in main subject, यानी पूरे क्लास का एवरेज आपको 58.56 रखना आउट ऑफ 80। तो इससे प्लस टू जा सकता है लेकिन उससे ज़्यादा नहीं जाना है। साथ ही आप कैसे मार्क्स देंगे भैया, तो ये भी समस्या है। तो ये जो क्राइटेरिया दिया percentage of candidate in different range of math, तो ये 2019 को बेस मानकर दिया है। अब यहाँ पर बहुत से शिक्षक साथी हमारे परेशान हो रहे हैं कि सर इसमें 26 के अंडर कितने बच्चे लाएँ, 26 टू 40 में कितने लाएँ, ऐसे ही 70 टू 80 में कितने लाएँ। तो भैया ये ऑप्शनल हो सकता है, आपको सर्वाधिकार प्राप्त है, आपको इसको ज़्यादा वेटेज नहीं देना है क्योंकि बच्चों ने मार्क्स अपने इस साल चेंज हुए हैं।
आपको इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इसको मैं तो ये कहूँगा, इसको अभी थोड़े समय के लिए आप नज़रअंदाज कर सकते हैं। आपको मेन टारगेट यहाँ फिक्स करना है कि आपका क्लास एवरेज जो है सभी सब्जेक्ट का मिलकर 58.56 अगर रेफरेंस ईयर है तो इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए सभी सब्जेक्ट का मिलकर। अब क्या करें भैया कि भैया हिंदी में ज़्यादा मार्क्स आ रहे हैं, मैथ में भी ज़्यादा आ रहे हैं, किसको कम करें? तो उसके लिए आपको चारों को मिलकर ध्यान देना है। जैसे मैथ वाले का यहाँ पर 54.45 और 59.64 है, या 2019 की बात करें तो 53.52 है। लेकिन इस बार क्लास एवरेज की अगर बात करें तो बच्चों का एवरेज 60 या 65 के आसपास आ रहा है, क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम दिया है उन्होंने और बहुत अच्छे मार्क्स लाए हैं। कैसे लाए ये सब आप जानते हैं, ठीक है। तो हम क्या करें, बच्चों को कम करना पड़ेगा, मैथ में ज़्यादा कम करना पड़ेगा, हिंदी और सोशल साइंस में तो वैसे भी हाईएस्ट मार्क्स आते ही हैं हर बार। तो वो लोग क्या करेंगे, तो उनसे भी रिक्वेस्ट करेंगे कि वो भी कुछ मार्क्स कम करें बच्चों के, आप भी अपने बच्चों के मार्क्स कम करें। तो ऐसे करके हम एवरेज हमको 58.56 के पास पहुंचना है। फिर भी नहीं पहुंचेगा, एवरेज ज़्यादा आएगा, क्या करेंगे आप? तो इस संबंध में मेरा यही आपको सुझाव है कि आप नाइन्थ क्लास को बेस मानिए, नाइन्थ क्लास के रिजल्ट शीट निकालिए, उसको अपने पास रखिए। जिन बच्चों के नाइन्थ क्लास में कम मार्क्स आए थे, जो बाउंड्री पे थे और आप खुद व्यक्तिगत रूप से उनको जानते हैं, तो उन बच्चों का मार्क्स कम करिए। और जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, बहुत अच्छे हैं, जो बहुत मेहनत कर रहे हैं, उनके मार्क्स मत कम करिएगा। हाँ, उनके अगर मान लो 78 आया है तो उनको 75 तक ले आइए, लेकिन ऐसा मत करिए कि 78 आया तो उसको 60 पर ले आए, उसके साथ इनजस्टिस होगा। आप अभी न्यायाधीश है तो न्याय करिएगा बच्चों के साथ। तो न्याय कैसे होगा, जो चीटिंग करे हैं बच्चे या जिसने किसी वजह से आप जान सकते हैं कि भैया ये इतने मार्क्स नहीं ला सकता और फिर भी इसके बहुत अच्छे मार्क्स हैं, तो नाइन्थ क्लास को बेस मानकर उसका रिजल्ट, उसके मार्क्स आप कम करें। और जो बहुत अच्छे बच्चे हैं, बहुत मेहनत करते हैं, साल भर रेगुलर रहते हैं, सारी एक्टिविटी करते हैं और अच्छे मार्क्स लाएँ, तो उनको मत कम करिए उनको। तो आप मेरी बात को समझ गए होंगे। अच्छा, कहीं आप एक दूसरे को कोऑपरेट भी करना पड़ेगा, तो कहीं कहीं आपको मैथ में बहुत ज़्यादा एवरेज जा रहा है और सोशल साइंस और हिंदी में तो आता ही है, आप सभी जानते हैं। तो वो लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा आप उनसे मिल बैठ कर प्रिंसिपल सर से रिक्वेस्ट करके सोशल साइंस और हिंदी के थोड़े थोड़े मार्क्स कम करवाइए, क्योंकि उसमें तो सभी बच्चों के सेवेंटी एट्टी मार्क्स आते हैं, मतलब सेवेंटी अबव मार्क्स आते हैं, सिक्सटी अबव मार्क्स आते हैं, तो उनको थोड़ा सा नीचे लाइए और आप थोड़ा ऊपर जाइए। मैथ वाले, साइंस वाले थोड़ा सा, क्योंकि बच्चों के इस बार अच्छे मार्क्स आए हैं ऑनलाइन में, तो वो आप कितने कम करेंगे? अगर कोई 75 मार्क्स लाया तो उसको 35 या 50 नहीं कर सकते। तो ऐसे केस में उनकी मदद लीजिए आप सोशल साइंस और हिंदी वालों से कि आप थोड़े थोड़े पाँच पाँच दस दस नंबर कम करिए और हम इन बच्चों को जैसे 75 मार्क्स है किसी बच्चे का और मान लो बहुत वीक स्टूडेंट था वो, लेकिन 75 ले आए तो उसको आप 50 तक ले आइए या 60 तक ले आइए, उसके 15 मार्क्स, लेकिन उसको बिल्कुल आधे कर देंगे तो वो कहीं ना कहीं हमारे मन में भी ऐसा लगेगा कि हमने बहुत ज़्यादा अन्याय किया। लेकिन बिल्कुल अगर स्लो लर्नर है, आप जानते वो नहीं ला सकता है, तो उसको आप नाइन्थ को बेस मानकर उसके मार्क्स कम कर सकते हैं। तो ऐसा मेरा सुझाव है, आपको समझ में आया होगा, क्योंकि आफ्टर ऑल कमेटी ने आपको मतलब जो कमेटी को सीबीएसई ने पूरा छूट दिया हुआ है, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। अगर ऑब्जेक्शन होगा किसी को तो ऑब्जेक्शन तो वो कर नहीं सकता है, सिर्फ वो ये दोबारा एग्ज़ाम दे सकता है। बच्चा अगर सहमत नहीं है तो दोबारा एग्ज़ाम दे सकता है, आपके ऊपर किसी प्रकार का कोई क्लेम नहीं बनता है किसी का। तो आप फ्री हैं, लेकिन कोशिश ये करिएगा कि अच्छे बच्चों के साथ इनजस्टिस ना हो, और जो एवरेज बच्चे थे या स्लो लर्नर थे तो उनको नाइन्थ को बेस मानकर उनके मार्क्स आप कम करिएगा। ओके, मुझे उम्मीद है आपको कुछ समझ में आया होगा। तो अगर अच्छा लगा हो तो अपने दूसरे साथियों को भी इसके फॉरवर्ड करिएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत लोगों के फ़ोन आए थे, तो इसलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो बना दिया जाए ताकि सभी को ये समझ में आ जाए। Okay, thank you, have a nice day.